तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप personal loan kaise le सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको पैसों का ज़रूरत है, अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो अब आप घर बैठे mobile se loan ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने एक जो है आपके लिए एक जेन्युइन एप्लीकेशन लाया हूँ, जहाँ पर आप एक हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर। यानी कि अगर आपका कम लोन अप्रूव्ड होता है तो आपको जीरो परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, यानी कि एक भी रुपया इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना होगा और क्या एप्लीकेशन का नाम है, चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं। तो दोस्तों, लोन को लेने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि गूगल प्ले स्टोर पर आना है, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है K R E D I T Z Y, ठीक है। ये आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपका क्रेडिट जी लो personal loan application आ जाएगा। इस एप्लीकेशन से आप एक हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं। इंस्टेंट बैंक में लोन का अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा। सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद लोन के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि इस एप्लीकेशन से आप कितने रुपये तक का लोन ले सकते हैं, आपका इंटरेस्ट रेट क्या रहेगा और आपको कितने दिनों के लिए लोन को मिलेगा। तो देखिए, यहाँ पर आप जो लोन लेंगे वह लोन आपको एक हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का मिलेगा, यानी कि दो लाख रुपये तक का लोन आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हैं। सेकंड नंबर, यहाँ पर आपका जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो आपका जीरो परसेंट से लेकर twenty nine point nine five per annum के हिसाब से आपको इंटरेस्ट देना होगा। यानी कि यहाँ पर जीरो परसेंट से लेकर ट्वेंटी नाइन परसेंट तक एक साल में आपका इंटरेस्ट रहेगा। दोस्तों, यहाँ पर आपका जीरो परसेंट इंटरेस्ट इसीलिए बताया गया है कि अगर आपका कम लोन अप्रूव्ड होता है, जैसे कि पाँच हज़ार या दस हज़ार रुपये का लोन अप्रूव्ड होता है, तो वहाँ पर आपको एक भी रुपये का इंटरेस्ट नहीं देना होगा। जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर आपको लोन मिल जाएगा। लोन जो आपको मिलेगा वो आपको बासठ दिनों से लेकर पंद्रह महीनों के लिए आपको मिलेगा, ठीक है। अब मैं आपको चलिए बताता हूं कि इस लोन को लेने के लिए आपको क्या करना होगा। तो देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि ये जो लोन है वो हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन प्रोसेस है, आपका फास्ट अप्रूवल होगा, उसके बाद आपका जो लोन है आपके बैंक में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो अब मैं आपको चलिए बताता हूं कि इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी आपको होनी चाहिए। तो देखिए, आप इंडिया से होने चाहिए। सेकंड नंबर बात, आपका एज 21 प्लस होना चाहिए और आपका कोई एक जो है मंथली इनकम सोर्स होना चाहिए। जैसे कि अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपको लोन लेने मतलब मिलने में दिक्कत नहीं होगी, कोई भी देरी नहीं होगी। लेकिन अगर आप सैलरीड पर्सन नहीं है तो भी आपको लोन मिलेगा। बस आप अगर कहीं पर काम करते हैं या खुद का अगर कुछ काम करते हैं, जॉब मतलब खुद का अगर बिजनेस वगैरह करते हैं या दुकान वगैरह चलाते हैं या कुछ भी काम करते हैं, तो भी आपको इस एप्लीकेशन से हंड्रेड परसेंट लोन मिलेगा। अब मैं आपको चलिए बताता हूं लोन लेने का प्रोसेस, अप्लाई करने का प्रोसेस। सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को यहां से इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद यहां पर आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा। इंस्टॉल करने के बाद ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करके एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब ओपन करेंगे तो आपके सामने लैंग्वेज सेलेक्ट करने को कहा जाएगा। आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है और ओके लेट्स गो के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। देन आपके सामने यहाँ पर परमिशन अलाउ करने को कहा जाएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको टिक करना है जो आप खाली बॉक्स देख पा रहे होंगे और I agree के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप टिक करेंगे और I agree के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप का ऊपर में ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। फिर आप अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होके आएगा कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक गूगल का और एक लॉगिन विथ रजिस्टर्ड मोबाइल का। सिंपली आपको क्या करना है, गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करके आपके मोबाइल में जो भी जीमेल आईडी है आपको एक यहाँ पर जीमेल आईडी देके लॉगिन कर लेना है। तो इसमें आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके मोबाइल में जितने भी जीमेल आईडी होंगे, जीमेल एड्रेस होंगे, वो आपको देखने को मिलेगा। एक जीमेल एड्रेस देके यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। अब आप ईमेल आईडी डाल लेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको खाली बॉक्स को टिक करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप टिक करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। देन आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को डाल के आपको सबमिट करना है। अब आपको मोबाइल पे ओटीपी सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है और सबमिट के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा गेट इंस्टेंट अप्रूवल का, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर जो है अपना फर्स्ट नेम ऊपर में डालना है और यहाँ पर आपको लास्ट नेम डालना है। वही नाम जो आपके पैन कार्ड पर है वो नाम डालना है, तभी आपको लोन मिल पाएगा, वरना आपको लोन नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर में फर्स्ट नेम डाल देना है, नीचे लास्ट नेम डालना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने नेक्स्ट पेज में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, यानी कि सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना जेंडर, आप मेल है या फीमेल है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने नेक्स्ट पेज इस प्रकार से आएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि सबसे पहले ऊपर में आपको अपने एड्रेस का पिन कोड आपको यहाँ पर डाल देना है। तो नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट टाइप का, यानी कि आप जो है सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉयड है वो आपको सिलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक सैलरीड का और एक सेल्फ एम्प्लॉयड का। अगर आप सैलरीड पर्सन है, अगर आप कहीं पर जॉब करते हैं, सरकारी जॉब या प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, तो एप्लीकेशन से आपको लोन मिलने में बहुत ही आसानी होगा, बहुत जल्दी आपको लोन मिल जाएगा। तो अगर आप सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड पे क्लिक करेंगे, मंथली इनकम डालेंगे, इस पर आप यहाँ पर नीचे टिक करेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आप सैलरीड पर्सन नहीं है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, जैसे कि आप खुद का बिजनेस करते हैं या खुद का कुछ काम वगैरह करते हैं, तो सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे आप यहाँ पर मंथली इनकम डालेंगे। मंथली इनकम में आप पंद्रह से बीस हजार रुपया डालेंगे और यहाँ पर खाली बॉक्स पे आप टिक करेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब आपका नेक्स्ट पेज इस प्रकार से आएगा जब आप अपना यहाँ पर जो है सैलरी अमाउंट वगैरह डाल के नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर मेन चीज डालना होता है, यानी कि पैन कार्ड नंबर डालना होता है। तो देखिए यहाँ पर परमानेंट अकाउंट नंबर का ऑप्शन है, इसमें आपको परमानेंट अकाउंट नंबर जो आपका है वो आपको डालना है, यानी कि पैन कार्ड नंबर डालना है। पैन कार्ड नंबर के हिसाब से ही आपका लोन अप्रूव्ड होता है और आपका जो लोन है वो आपके बैंक में ट्रांसफर किया जाता है। तो देखिए जब आप यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका अप्रूवल बताया जाएगा कि जैसे कि आपको एज एग्जांपल पचास हजार रुपये का आपका लोन अप्रूव्ड होता है तो आपको बताया जाएगा कि आपका पचास हजार रुपये का लोन अप्रूव्ड हुआ है। अब आप इस लोन को लेने के लिए अपना bank account number, IFSC code और बैंक का नाम डालिए। जब आप bank account number, IFSC code और बैंक का नाम डालेंगे तो आपका जो लोन अमाउंट है पचास हजार रुपये का जो लोन आपका अप्रूव्ड हुआ था वो आपके सीधे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डाल के यहाँ पर आपको टिक करना है नीचे और नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप पैन कार्ड नंबर डाल के जैसे नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होके आएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स ऐड करना होगा। सबसे पहले नंबर पर आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर आपको एड्रेस प्रूफ अपलोड करने को कहा जा रहा है। यहाँ पर आपको अपलोड डॉक्यूमेंट में क्लिक करना है और आपके पास जो आधार कार्ड है या वोटर आईडी कार्ड है वो आपको अपलोड डॉक्यूमेंट में क्लिक करके अपलोड कर देना है। ये आपका केवाईसी होता है, ये कंप्लीट होगा। उसके बाद अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड डालेंगे और आपका लोन आपके बैंक में ट्रांसफर किया जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद सेकंड नंबर आपको upload PAN card front picture, यानी कि यहाँ पर आपको जो है पैन कार्ड का जो फोटो है वो आपको अपलोड करना है। अपलोड पैन पे क्लिक करेंगे और आपको अपने पैन कार्ड का फोटो अपलोड यहाँ पर आपको कर देना है। ठीक है, अपलोड पैन पे क्लिक करके पैन कार्ड अपलोड कर देना है। देन आपको नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा योर सेल्फी का, तो यहाँ पर आपको टेक योर सेल्फी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टेक योर सेल्फी के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपना एक जो है करंट सेल्फी अपलोड कर देना है। ये तीनों चीज आप जैसे ही एक एक करके अपलोड कर लेंगे और अपलोड करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो है कंफर्म एंड कंटिन्यू का। कंफर्म एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप अपना bank account number, IFSC code और यहाँ पर अपने बैंक का नाम डालेंगे तो सीधा आपका जो लोन का अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले केवाईसी को कंप्लीट करना है और केवाईसी को कंप्लीट करने के बाद bank account number, IFSC code वगैरह वगैरह डालेंगे और आपका लोन यहाँ पर अप्रूव्ड होकर आपके सीधे बैंक में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे।
तो दोस्तों, इस प्रकार से आप घर बैठे मोबाइल से क्रेडिट जी एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करके लोन ले सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।